अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं suji ki kheer, जो सभी की फेवरेट होती है। suji ki kheer बनाने से पहले मैं आप लोगों को एक टिप देना चाहूँगी। suji का पैकेट अगर दुकान से लाएँ तो पहले उसे भून लें, क्योंकि suji को ऐसे रखने से उसमें कीड़े या घुन लग जाते हैं। एक बर्तन में हम इसे हल्का सा भून लेंगे और ठंडा होने के बाद एक एयर टाइट डिब्बे में बंद करके रख देंगे, जिससे हमारी suji काफ़ी महीनों तक सेफ़ रहती है। ये देखिए, मैंने इसे एक एयर टाइट कंटेनर में रख लिया है। अब ये सेफ़ रहेगी। चलिए आइए अब खीर बनाना शुरू करते हैं। एक बर्तन में मैंने आधा लीटर दूध लिया है। ये दूध मैंने पहले से बॉईल करके ठंडा कर लिया है। इसमें दो बड़े चम्मच suji डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से दूध में मिक्स कर देंगे। अगर आप गर्म दूध में suji डालेंगे तो उसमें लम्स पड़ सकते हैं। अब खीर को स्लो फ्लेम पे धीरे धीरे पकाएं। जब खीर थोड़ी सी पक जाए तो इसमें आधा चम्मच इलायची पाउडर डाल दें, क्योंकि इलायची की खुशबू खीर में बहुत अच्छी लगती है। इलायची डाल के फिर से उसे अच्छे तरीके से चला लें। इसे स्लो स्लो पाँच मिनट तक चलाते रहेंगे। मेरे पास ये malai थी तो मैंने इसे भी खीर में डाल दिया है। malai डालने से भी खीर और ज़्यादा टेस्टी हो जाती है। अगर आपके पास malai ना हो तो ना डालिए। ऐसे ही हल्के हल्के चला के हम दूध को गाढ़ा कर लेंगे। ये देखिए, हमारी खीर अब तैयार होने आई है। suji भी पक गई है और दूध भी गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें तीन बड़े चम्मच शक्कर के डालेंगे। और इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, शक्कर भी अब इसमें अच्छे तरीके से मेल्ट हो गई है। ये कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। अब इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल के ठंडा कर लेंगे। इस पे से कुछ dry fruits हम गार्निश कर देंगे। ये देखिए, हमारी suji ki kheer बनके अब तैयार हो गई है।
आप ऐसी झटपट खीर मेहमानों के लिए भी बना सकते हैं। इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और ये फटाफट बन जाती है। अगर आपको मेरी ये suji ki kheer पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।